सो गाइस, अगर आप लोग वीवो के डिवाइस यूज़ कर रहे हैं और वीवो के डिवाइस में अगर आप लोगों को अपना Google Dialer को चेंज करना हो तो कैसे आप लोग इसे चेंज करेंगे और अपना डिफ़ॉल्ट का डायलर लाएंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सबसे अच्छी बात कि अलग से आप लोगों को कोई भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा। सिंपल आप लोग अपने फ़ोन में अभी जो डिफ़ॉल्ट का डायलर चल रहा है सिंपल आप लोग उस पर क्लिक करेंगे, अपना डायलर पे क्लिक करें। यहाँ पे आप लोगों को एक कोड को इंस्टॉल करना होगा, टाइप करना होगा, माफ़ी चाहूँगा, star hash star hash double five double six double eight hash star hash star. तो सिंपल आप लोगों को इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। In enable alternate phone and contact, ठीक है, आप लोग इसके इनेबल कर दीजिएगा। सेट नाउ पे हम क्लिक करेंगे। डिफ़ॉल्ट में अगर हमें इसे सेटअप करना हो तो सिस्टम डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करेंगे। इस तरीके से हमने इसको सेटअप कर दिया। अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जो है हमारा डिफ़ॉल्ट का फ़ोन डायलर आ चुका है। इस पर हम क्लिक करेंगे और पूरा का पूरा सेटअप यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहा है। थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, कॉल सेटिंग्स में जाते हैं यहाँ से, तो देख सकते हैं आप लोग कि जो हमारा पुराना वाला डायलर रहता है डिफ़ॉल्ट वाला, वो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से आप लोग अपना डायलर को चेंज कर सकते हैं अपने वीवो के डिवाइस में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.